नमस्कार किसान भाइयों, the krishi chaupal में आपका एक बार फिर से स्वागत है। सरसों में आई गिरावट के पीछे क्या है बड़ा कारण? क्या सरसों वापस दिखाएगी तेजी? जी हां, सरसों की बाजार मांग और तेजी से जुड़ी पूरी जानकारी आपको बताएंगे इस वीडियो में, इसलिए वीडियो को अंत तक पूरा देखें और वीडियो को लाइक और शेयर करके हमारा मनोबल जरूर बढ़ाएं। आने वाले दस से पंद्रह दिनों में आपकी मंडी में सरसों के भाव कितने तेज हो सकते हैं, इसकी जानकारी के लिए आप अपनी मंडी का नाम हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आप पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो लाल रंग का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास के घंटी के निशान को भी दबा लें। किसान भाइयों, सरसों के बाजार में पिछले तीन से चार दिनों में हल्की गिरावट देखी गई है और मंडियों में भी सरसों के भाव दो सौ से तीन सौ रुपये तक टूटे हैं, जिसे लेकर किसान भाइयों में चिंता है और वहीं बाजार में अफवाहों का दौर भी जारी है। कुछ लोगों का कहना है कि इस बार सरसों का उत्पादन ज़्यादा हुआ है, जिसके कारण मांग का दबाव कम होने से सरसों का बाजार नीचे गिर रहा है। लेकिन क्या सच में इस बार सरसों का उत्पादन इतना ज़्यादा हो गया है कि जिससे भारतीय बाजार में मांग पूरी हो जाएगी? तो इसके लिए आपको बता देते हैं कि भारतीय घरेलू बाजार में खाद्य तेल की मांग का लगभग सत्तर प्रतिशत हिस्सा दूसरे देशों से आयात करके पूरा किया जाता है और इस प्रकार देखा जाए तो सरसों का जितना उत्पादन हुआ है उससे घरेलू बाजार मांग को तीस से चालीस प्रतिशत तक ही पूरा किया जा सकता है। बाकी साठ से सत्तर प्रतिशत खाद्य तेल की मांग को पूरा करने के लिए सरसों का इतना उत्पादन भी कम है। इसलिए यह सोचना कि सरसों का उत्पादन ज़्यादा होने से बाजार मांग कम हो जाएगी और इससे सरसों में गिरावट आएगी, बिल्कुल भी सही नहीं है। हालांकि सरसों के बढ़ते दाम को कम करने और किसानों के बीच सरसों की मांग कम होने की खबर फैलाकर कम दाम पर किसानों से सरसों को स्टॉक करने का खेल चल रहा है, ताकि किसान जल्दबाजी में गिरते भावों को देखकर कम भाव पर सरसों को बेच दे। क्योंकि आज भी और आने वाले दिनों में भी यदि देखा जाए तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार और घरेलू बाजार में खाद्य तेल की मांग तेज हो रही है और इसके दाम भी तेज हो रहे हैं। ऐसे में सरसों की कीमतों में गिरावट आने की कोई संभावना दिखाई नहीं दे रही है। फिर भी आप लगातार सरसों के बाजार पर नज़र बनाए रखें। हम भी आपको सरसों के बाजार का ताज़ा अपडेट समय समय पर देते रहने की कोशिश करते रहेंगे, इसलिए देखते रहें the krishi chaupal. जय हिंद, जय किसान।